नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ SSC के नोटिफिकेशन के बारे में, जो कि बस आने ही वाला है। दोस्तों, SSC CHSL का एग्ज़ाम अप्रैल में स्थगित कर दिया गया था कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए। अब बाकी बचा हुआ एग्ज़ाम और ssc cgl का एग्ज़ाम और ssc mts का एग्ज़ाम बस जुलाई से अगस्त में नोटिफिकेशन आ जाएगा और 10 से 15 दिनों के अंदर हो जाएगा एग्ज़ाम। इसीलिए दोस्तों, आप अपनी तैयारी करते रहिए और एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है, क्योंकि नोटिफिकेशन आएगा 10 दिन के अंदर और एग्ज़ाम उसके 10 दिन के बाद हो जाएगा। आपको ये मान के चलना है कि आपका एग्ज़ाम 15-20 दिन में हो जाएगा। ऐसा मान के चलेंगे तभी आपकी तैयारी पूरी हो सकेगी। एमटीएस का एग्ज़ाम जुलाई महीने में होने वाला था, उसको स्थगित कर दिया गया है। यह नॉन टेक्निकल एग्ज़ाम होता है। इसके अलावे आयोग ने दिल्ली पुलिस एवं केंद्रीय सुरक्षा बल सीएपीएफ के लिए सब इंस्पेक्टर भर्ती परीक्षा को भी स्थगित कर दिया है। आपको बता दें कि एमटीएस का एग्ज़ाम 1 जुलाई से 20 जुलाई के बीच होनी थी, जिसे स्थगित कर दिया गया है, और सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम 12 जुलाई को होना था, उसको भी स्थगित कर दिया गया है। जल्द ही अगली तिथि आधिकारिक वेबसाइट पर घोषित की जाएगी। कोरोना के थर्ड लहर को देखते हुए ऐसा किया जा रहा है। दोस्तों, आप अपनी तैयारी दुरुस्त रखिए, एग्ज़ाम कभी भी हो सकता है। दोस्तों, SSC MTS exam non technical 10वीं पास के विद्यार्थियों का लिया जाता है। इसमें आपको 90 मिनट मिलते हैं। आपको बहुविकल्पी प्रश्नों का उत्तर देना होता है। बाकी सारी एग्ज़ाम साल में आगे बढ़ते घटते रहते हैं, पर SSC ही ऐसा एग्ज़ाम है जो कभी भी लेट नहीं करता। वो अपना एग्ज़ाम लेता ज़रूर है, भले एक दो महीना लेट हो जाए, लेकिन होगा एग्ज़ाम 2021 में ही। दोस्तों, मेरे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।